देखिए इस क्वेश्चन में आपको एक कर्व दे रखा है ये, ठीक है, इस कर्व पर एक tangent है ये, this tangent is parallel to this line, find the equation of tangent. ये क्वेश्चन है, अधिकतर पेपर में आता है, फाइंड इक्वेशन। इस tangent की आपको इक्वेशन बतानी है, राइट। आपको क्या गिवन है आप समझ लें, आपको एक कर्व गिवन है, ठीक है, इस tangent के पैरेलल एक लाइन गिवन है। जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो उनके स्लोप हमेशा बराबर होते हैं। आप ये कह सकते हो कि इसका स्लोप और इसका स्लोप इक्वल होगा। मान लेता हूं यहां पर एक पॉइंट P है जिसके कोऑर्डिनेट H और K हैं। जब तक यहां पर H और K पता नहीं होगा, इस लाइन का स्लोप पता नहीं होगा, तब तक हम इक्वेशन ऑफ tangent नहीं निकाल सकते। इक्वेशन ऑफ tangent निकालने के लिए जरूरी है कि आपके पास ये पॉइंट पता हो, ठीक है, ये पॉइंट पता हो और इसका स्लोप पता हो। जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो स्लोप हमेशा बराबर होते हैं। आप इसका स्लोप निकाल सकते हो कि आप इसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। आप यहां से डी बाई डी एक्स निकाल लीजिए, डी बाई डी एक्स निकालने पर जो वैल्यू आएगी वो स्लोप आएगी। डी बाई डी एक्स क्या होगा, d by d x plus six equal to zero. तो आप ये कह सकते हो कि d by d x equal to minus six. तो आप ये कह सकते हो कि इस लाइन का स्लोप जो है वो माइनस सिक्स है। या आप इस बात को वैसे भी कह सकते हो कि यदि आपके पास कोई equation a x plus b y plus c equal to zero, कोई इक्वेशन जब इस फॉर्मेट की होती है तब इसका स्लोप जो है वो माइनस ए ओवर बी होता है, माइनस ए ओवर बी। यहां पर एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, सिक्स अपॉन वन, तो माइनस का क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। जब कोई equation a x plus b y plus c equal to zero इस फॉर्मेट में होती है तब slope minus a over b होता है। ये बात हमने इलेवेंथ क्लास के अंदर करी, स्पेशल जो इलेवेंथ क्लास में स्ट्रेट लाइन पढ़ाई थी उसमें था एक कंसेप्ट, ये लीनियर इक्वेशन इस फॉर्मेट में दे रखी हो और आपको स्लोप निकालना हो तो स्लोप होता है माइनस ए ओवर बी। आप ऐसे भी बात को कह सकते हो। चलिए साहब, इसका स्लोप पता लग गया, तो ये इसका स्लोप मान लेता हूं एम टू है, तो एम टू भी माइनस सिक्स होगा, इसका स्लोप भी बराबर होगा, इस लाइन का स्लोप tangent, ये दो लाइन पैरेलल हैं तो दोनों के स्लोप बराबर होंगे।
जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो स्लोप, इसका स्लोप माइनस सिक्स आएगा। अब जरा देखिए, माइनस सिक्स इसका स्लोप आ गया। एक तरह से इस लाइन का स्लोप माइनस सिक्स आ चुका है, दूसरी तरह से इस लाइन का स्लोप कैसे निकलेगा? हमारे पास कोई कर्व है, ये इस कर्व को डिफ्रेंशिएट करें और डिफ्रेंशिएट करने के बाद इस पॉइंट को पुट कर दें तो इस लाइन का स्लोप निकल के आ जाता है। इस कर्व को डिफ्रेंशिएट करें और डिफ्रेंशिएशन में इस पॉइंट को पुट कर दें। पॉइंट पुट करना है, खाली डिफ्रेंशिएशन से काम नहीं चलेगा। यदि पॉइंट पुट कर दें तो पॉइंट पुट करने पर जो वैल्यू आती है वो स्लोप ऑफ tangent होती है। देखिए इसे डिफ्रेंशिएट करिए, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा d by d x plus six x equal to zero. D by d x कितना आएगा? माइनस सिक्स एक्स आएगा। D by d x at h comma k, ठीक है, एच कॉमा के पर कहने का मतलब है यहां पर एक्स जगह पर एच पुट कराया जाएगा तो माइनस का सिक्स एच हो जाएगा, यहां पर बाई का कोई टर्म है नहीं, तो इस लाइन का स्लोप जो है वो माइनस का सिक्स एच होगा। क्या होगा? माइनस का सिक्स एच। इसका स्लोप पैरेलल था तो इसका स्लोप क्या था? माइनस सिक्स भी था। तो ये दोनों इक्वेट किए, दोनों इक्वेट करे जा सकते हैं। आप ये कह सकते हो कि ये एम टू जो स्लोप है इसके बराबर होगा, तो minus six h equal to minus six, तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन आ जाएगा। एच की वैल्यू है, यहां पर एच जो है वो कितना आ गया? वन आ गया। अब के कैसे निकलेगा? हमें यहां पर एच और के दोनों निकालने हैं। जब तक हम एच और के नहीं निकालेंगे तब तक हम इस लाइन की इक्वेशन नहीं निकाल सकते। इस लाइन का मतलब इस tangent की इक्वेशन नहीं निकाल सकते।